नमस्कार दोस्तों, अगर आपके बच्चे के फीवर हो रहा है या फिर उसको किसी भी वजह से पेन की दिक्कत हो रही है, उसके चोट लग गई है, उसके कोई इंजरी हो गई है या फिर उसके फोड़ा फुंसी किसी वजह से पेन हो रहा है एक्सेप्ट स्टमक पेन, तो आप यूज़ कर सकते हैं Sumo L plus syrup, जो कि डॉक्टर्स द्वारा वाइडली यूज़ किया जाता है। और आज हम इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जानेंगे, इसके क्या क्या यूजेस हैं, साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और आपको इसे किस तरह से यूज़ करना चाहिए और इसका डोज क्या होना चाहिए। तो वीडियो का एंड तक पूरा ज़रूर देखें फॉर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं Sumo L plus syrup के बेसिक्स के बारे में। दोस्तों ये 60 एम एल का आता है, मैंगो फ्लेवर के साथ आएगा। इसकी कॉस्टिंग आपको पड़ती है सिक्सटी सेवन रुपीज़ समथिंग। और अगर हम बात करें इसके कंपोजिशन की तो paracetamol and mefenamic dual composition के साथ में ये आता है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसके क्या-क्या यूजेस होते हैं और आप इसे किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों Sumo L plus syrup काम करती है अगर आपके बच्चे के फीवर है या फिर पेन है। अब पेन भी बहुत तरह के हो सकते हैं, आपके बच्चे के सर में दर्द है, आपके बच्चे के बॉडी में पेन है, कई बार फीवर की वजह से भी बॉडी पेन हो जाता है, उसके चोट लगी है उसमें पेन है, कोई इंजरी हुई थी, घाव हो जाते हैं, डॉक्टर मेडिसिन के साथ में ये भी देते हैं एज अ पेन किलर, तो वहाँ पर भी इसे यूज़ कर सकते हैं। मतलब बहुत ही वाइडली यूज़ है। पर्टिकुलरली अगर बोलें तो फीवर एंड बॉडी पेन में आप इसे यूज़ कर सकते हैं, डॉक्टर्स द्वारा उसमें ही इसको प्रेस्क्राइब किया जाता है। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इसके क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। दोस्तों नोजिया की दिक्कत हो सकती है, डायरिया की दिक्कत हो सकती है, एब्डोमिनल पेन हो सकता है, इंडाइजेशन की दिक्कत हो सकती है, या कोई भी अनडिज़ायरेबल इफेक्ट आपको आपके बच्चे की बॉडी पे नज़र आता है तो तुरंत इसका डोज बंद करके अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। और दोस्तों अगर हम इसके डोज की बात करें तो किसी भी मेडिसिन का डोज बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, जैसे बच्चे की एज क्या है, बॉडी वेट क्या है, किस तरह की सिवियरिटी है डिजीज़ की, या फिर किस तरह से उसको दिक्कत है। तो दोस्तों अब हम यहाँ पर बताने वाले हैं एक एवरेज बॉडी वेट के हिसाब से और एक एवरेज एज के बच्चे के लिए डॉक्टर्स द्वारा इसको दिन में थ्राइस अ डे यूज़ किया जाता है एंटीबायोटिक के साथ में, और पाँच पाँच एम एल, तीन से पाँच एम एल की क्वांटिटी में डॉक्टर्स इसे ज़्यादातर प्रिस्क्राइब करते हैं। अगर आपका बच्चा एक डेढ़ साल तक का है तो आपको बिल्कुल भी प्रिस्क्राइब नहीं करना है, इसको सेल्फ मेडिकेट नहीं करना है, अपने डॉक्टर की सलाह से ही हमेशा मेडिसिन का डोज आपको अपने बच्चे को देना चाहिए। तो दोस्तों ये थी complete information about Sumo L plus suspension के बारे में। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। ऐसी ही वीडियोस के लिए चैनल को Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।